अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए चिकन ग्रिल salad लाई हूँ। ये बहुत ही मज़े का भी होता है और ये वेट लूज़ करने के लिए बहुत ही हेल्दी वर्जन है और बहुत टेस्टी लगता है, बड़ा इजी बन जाता है। इसके लिए हमें दो ब्रेस्ट पीस चाहिए। चिकन ब्रेस्ट पीस ले लें दो अदद। इसको हमने बड़े बड़े कट लगा लेने हैं। पहले आप देख सकते हैं कितने बड़े कट लगाए हुए हैं। डीप कट लगाएं और उसके बाद फोक की मदद से इसमें निशान लगा लें। इस तरह इसमें मैरिनेशन बड़े अच्छे से जज़्ब हो जाती है और ये बड़े सॉफ्ट और जूसी बनते हैं। गल भी जल्दी जाते हैं, बड़ी अच्छे से कुक हो जाते हैं और बहुत मज़े के लगते हैं। अब हम इसमें लहसुन अदरक की पेस्ट डालेंगे टू टेबल स्पून। ये वन टेबल स्पून है green chilli, half table spoon है सॉल्ट, हाफ टेबल स्पून है ब्लैक पेपर। ये चिकन टिक्का मसाला है वन टेबल स्पून। ये भुना कुटा ज़ीरा और खुश्क धनिया है वन टेबल स्पून। अब सारी चीज़ें हम इसमें डाल के इसको मैरिनेशन कर देंगे। इसकी सारी चीज़ें डाल के हम इसको मैरिनेट करने के लिए रख देंगे टू आवर्स के लिए। इसमें हम लेमन जूस भी डालेंगे। ये देखें वन टेबल स्पून लेमन जूस डाला है, वन टेबल स्पून हॉट सॉस है, वन टेबल स्पून हम डालेंगे सोया सॉस। इन सारी चीज़ों को हाथ से मसलेंगे। चिकन में अच्छी तरह ये जज़्ब हो जानी चाहिए। दो तीन मिनट आप अच्छी तरह मसल लें इसको, ये इसके अंदर अच्छे तरीके से जज़्ब हो जाएगी। फिर हम दो घंटे मैरिनेशन के लिए रख देंगे इसको। ये बहुत अच्छा बनता है salad, बड़ा इजी भी बन जाता है और बहुत ही अच्छा रहता है। ये बहुत हेल्दी बनता है। अब हम एक बड़े पैन में वन टेबल स्पून ऑयल लेंगे, बिल्कुल वन टेबल स्पून लेंगे। उसके ऊपर हम ये चिकन के पीसेस रख देंगे। हम इसकी फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे। ये देखिए, इसको पीसेस को रख के हम बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको ग्रिल करेंगे। इसको अब ढक देंगे तकरीबन पाँच से सात मिनट हम एक तरफ से, बल्कि आप दस मिनट एक तरफ से हल्की आंच पे पकाएं, फिर इसको पलटें। ये देखिए, मैं आपके सामने पलट के दिखाती हूँ। इसका कलर देखें किस कदर खूबसूरत आया है, बहुत ही प्यारा है, बहुत मज़े का लग रहा है। इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी है और ये बड़ा ही जूसी बनता है, नरम हो जाता है, बड़ा टेंडर और जूसी मज़ेदार लगता है। आप देख सकते हैं इसका कलर किस कदर प्यारा आया है। इसी तरह हम दूसरी तरफ से भी दस मिनट रख के पकाएंगे।
आप देख सकते हैं ये कितना जूसी लग रहा है, बहुत ही मज़े का है, फुल ऑफ फ्लेवर। ये देखिए दूसरी तरफ भी कितना प्यारा कलर आया है। अभी हम पाँच पाँच मिनट मज़ीद इसको कुक करेंगे दोनों साइडों से। आप इसको देख लें, जब ये फुली कुक हो जाए तो इसको उतार लें। अब हम salad बनाएंगे। salad में मैंने बारीक कटा हुआ सेब लिया है, खीरे, बंद गोभी और टमाटर बीज निकाल के, नमक, काली मिर्च और पुदीना। अब हम इसको एक बाउल में डाल देंगे। ये देखिए बारीक कटे हुए सेब डालेंगे सबसे पहले, हम खीरे डाल देंगे। कलर कम्बिनेशन देखिए कितना प्यारा है और ये बहुत ही हेल्दी वर्जन है। वेट लूज़ करने के लिए अगर आप बनाते हैं तो ये बहुत ही मज़े का भी लगता है और वैसे भी बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है, जल्दी वेट लूज़ हो जाता है। वैसे खाने के लिए आप किसी दावत में रखने के लिए भी ये बहुत अच्छा लगता है। अब ये देखिए टमाटर है, इसके बीज निकाल लें। ये सारी चीज़ें हम मिक्स कर देंगे, बंद गोभी और टमाटर, खीरे और सेब। इसके अंदर हम वन वन टीस्पून है ब्लैक पेपर और सॉल्ट ये डाल देंगे और धनिया पुदीना है थोड़ा सा वो भी डाल देंगे। ये बड़ा खुशबूदार मज़े का और बड़ा ही लजीज salad बन जाता है। इसमें हम हाफ कप ऑरेंज जूस डालेंगे और ये इमली का पल्प है, ये फोर टेबल स्पून हम डाल देंगे। ये salad फुल ऑफ फ्लेवर होगा, बहुत लजीज बनेगा। आप इसको एक दफ़ा ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत ही मज़े का बनता है, बड़ा हेल्दी वर्जन है। अब हम इसको डिश आउट करेंगे। एक डिश में निकाल लेंगे salad सारा। फिर इसके ऊपर हम चिकन का पीस रख देंगे जो हमने ग्रिल किया था। ये देखिए कितना लजीज लग रहा है, बहुत ही मज़े का तैयार हुआ है। ये बहुत मज़े का भी है, बहुत इजी भी बन जाता है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें। मेरी रेसिपीज़ अगर आपको पसंद आती है तो उसको ज़रूर लाइक किया करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें मेरी वीडियोस को। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।